नमस्ते बच्चों, मैं स्माइल से विजय लक्ष्मी एक बार फिर आपके सामने उपस्थित हूँ। बच्चों, आज हम ज्यामिति में नया टॉपिक सीखेंगे, बहुभुज यानी पॉलीगॉन्स। पॉलीगॉन्स यानी बहुभुज, इस यह कम से कम तीन रेखाखंडों से मिलकर बनी आकृति होती है। देखो, यहाँ लिखा हुआ यह एक ऐसी आकृति है जो कम से कम तीन रेखाखंडों से मिलकर बनी होती है, इसे पॉलीगॉन्स यानी बहुभुज कहते हैं। जैसे कि हमने पहले आपको उदाहरण में पहले आपको बताया है त्रिभुज। त्रिभुज कम से कम तीन आकृतियों से मिल, तीन रेखाखंडों से मिलकर बना होता है। तो आज हम त्रिभुज के बारे में बात करेंगे। पहले आपको यहाँ दिखाई दे रहा है त्रिभुज एक इस इस तरह बना हुआ है, एक में एक नब्बे डिग्री कोण बना के बता रखा है, एक में इस साइड नब्बे डिग्री कोण बना के बता रखा है। इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि नाप तीनों की समान हो, लेकिन ये तीन रेखाखंडों से मिलकर बना होना आवश्यक है। यह होता है त्रिभुज यानी ट्रायंगल। दूसरा है चतुर्भुज यानी कि क्वाड्रिलेटरल। ये हम कम से कम चार रेखाखंडों से मिलकर बना होता है, चाहे वो इस शेप में भी हो सकता है, चाहे वो डायमंड की शेप में भी हो सकता है, वह स्क्वायर यानी वर्ग की शेप में भी हो सकता है, या फिर आयत यानी रेक्टेंगल के शेप में भी हो सकता है। इसमें कम से कम चार रेखाखंड होना आवश्यक है, तभी हमारा ये चतुर्भुज कहलाता है। बच्चों, आज इन दोनों संबंधित ही हम आपको कुछ प्रश्न दे रहे हैं। जैसा कि पहला प्रश्न है कि एक सेंटीमीटर का रेखाखंड खींचकर उस पर 90 डिग्री का कोण बनाकर त्रिभुज को पूरा करो। त्रिभुज कितनी रेखाखंडों से मिलकर बना है? तीन से। तो आपको तीन रेखाखंड का प्रयोग करते हुए इन दोनों का भी इसमें साथ में प्रयोग करना है कि कैसे हमारा त्रिभुज बनेगा। दूसरा है ए बी बराबर सात सेंटीमीटर, बी सी बराबर पाँच सेंटीमीटर, सी डी बराबर छः सेंटीमीटर और डी ए बराबर पाँच सेंटीमीटर। इन चारों को आप नाम के द्वारा चतुर्भुज आपको बनाना है कि ए बी सी डी नाम का चतुर्भुज किस प्रकार बनेगा। चतुर्भुज यानी चार रेखाखंड, तो आपको नाप देखते हुए नापों के अनुसार नाम देकर उनको चतुर्भुज को बनाना है। तो मुझे उम्मीद है मैंने आपको जो समझाया है समझ में आया होगा और आप मुझे करके भेजेंगे।